हेलो दोस्तों, मेरा नाम है चंद्रकांत पांडे और आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल CHANDRA STUDY POINT पर। आज मैं लाया हूं UPDELED/BTC सेकेंड सेमेस्टर के लिए सोशल साइंस। ये अतिलघुत्तरीय प्रश्न होंगे सामाजिक अध्ययन से संबंधित, तो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होंगे, तो आप बने रहिए वीडियो के अंत तक। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। एक बात कहना चाहूँगा कि लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, क्योंकि मैंने जितने भी वीडियो बनाए हैं वो देखना ज़रूर, क्योंकि सेकेंड सेमेस्टर के लिए सभी सब्जेक्ट मैं कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ और ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे, तो आप लोग देखिएगा ज़रूर। इसके लिए आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, मैंने प्लेलिस्ट में सभी वीडियो को डाल रखा है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। पहला प्रश्न हो जाएगा, सल्तनत युग में चरसा शब्द किससे संबंधित था? उत्तर हो जाएगा, सिंचाई के लिए प्रयोग की जाने वाली चमड़े की बाल्टी। चमड़े की बाल्टी। जो चरसा था सल्तनत युग में, जो चरसा शब्द का प्रयोग होता था वो चमड़े की बाल्टी के लिए होता था। ओके, आइए आगे बढ़ते हैं। गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था? गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन था? उत्तर हो जाएगा कैकूबाद। ओके, गुलाम वंश का अंतिम शासक कैकूबाद। उसके बाद सल्तनत काल में तूतिए हिंद, भारत का तोता की उपाधि किसे मिली थी? उत्तर हो जाएगा अमीर खुसरो को। ओके, आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, शिवाजी के समय सर सूबादार किसे कहा गया? उत्तर हो जाएगा किसी क्षेत्र विशेष के प्रतिनिधि या फिर सेनापति को। क्या कहा गया? सर सूबादार। ओके, आइए आगे बढ़ते हैं। छियानबेवें, माफ कीजिएगा, छियासीवें संशोधन में अनुच्छेद इक्कीस ए जोड़ा गया। शिक्षा का अधिकार क्या है? उत्तर हो जाएगा दो छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए अनिवार्य व निःशुल्क शिक्षा। क्या हो गया? छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए अनिवार्य व निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान अनुच्छेद इक्कीस में है। आगे बढ़ते हैं। समवर्ती सूची किसे कहते हैं? जिसमें केंद्र व राज्य दोनों के विषय में कानून बनाए गए हैं उसे समवर्ती सूची कहते हैं। CHANDRA STUDY POINT को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आगे बढ़ते हैं।
एफ आई आर का पूरा नाम लिखिए। First information report. F I R, F I R, इसका पूरा नाम क्या हो जाएगा? First information report. Okay, आइए आगे बढ़ते हैं। सेल कितने प्रकार की होती हैं? सेल कितने प्रकार की होती हैं लिखिए। तो कितने प्रकार की होती हैं? तीन। उत्तर हो जाएगा तीन। कौन कौन सी? आग्नेय शैल, अवसादी शैल और फिर रूपांतरित शैल। ओके, आप एक बार चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। शैल कितने प्रकार की हो जाएंगे? तीन। कौन कौन सी? आग्नेय शैल, अवसादी शैल, रूपांतरित शैल। ओके, स्वेज नहर किन सागरों को जोड़ती है? उत्तर हो जाएगा लाल सागर और भूमध्य सागर। किन सागरों को? लाल सागर और भूमध्य सागर। आगे बढ़ते हैं। टुंड्रा प्रदेश में चलने वाली हवाओं को किस नाम से जानते हैं? उत्तर हो जाएगा पछुआ पवन। टुंड्रा प्रदेश में चलने वाली हवाओं को पछुआ पवन के नाम से जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं। अमेजन तथा जायरे की जायरे घाटी के लोगों के मुख्य व्यवसाय क्या थे? उनके व्यवसाय के बारे में आपको बताना है। तो व्यवसाय हो जाएगा मत्स्य पशुपालन, मत्स्य पालन और दुग्ध उद्योग। ओके, आइए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हमारा अगला प्रश्न है, आग्नेय शैल के उदाहरण बताइए। आग्नेय शैल के उदाहरण ग्रेनाइट, बेसाल्ट, ये आग्नेय शैल के उदाहरण हैं। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। पैंजिया किसे कहते हैं? आपको ये बताना है पैंजिया क्या है। उत्तर हो जाएगा भूस्खलन के कारण जो भूखंड निर्मित होता है वह पैंजिया कहलाता है। पैंजिया, ये लिखा हुआ है पैंजिया। आइए आगे बढ़ते हैं। भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के किसने जारी किए? उत्तर हो जाएगा हिंद यूनान, इंडो यूनानी। ओके, इंडो यूनानी। अगला प्रश्न, बराह मिहिर कौन थे? बराह मिहिर जो थे ये कौन थे? उत्तर हो जाएगा बराह मिहिर गुप्तकालीन महान गणितज्ञ और ज्योतिषाचार्य थे। कौन थे? बराह मिहिर गुप्तकालीन महान गणितज्ञ और ज्योतिषाचार्य थे। Chandra STUDY POINT को सब्सक्राइब करना ना भूलें। डीएलएड के सभी सेमेस्टर के सभी विषयों को मैंने इसमें कवर करने की कोशिश की है, तो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। एक बार ज़रूर देखें, सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। आगे बढ़ते हैं।
चोलों के शासनकाल जन काल में जनपद और गांवों को क्या कहा जाता है? गांव और जनपद थे, उन्हें क्या कहा गया? तो उत्तर हो जाएगा जनपद को नाडु कहते थे और गांवों को कुर्रम। जनपद को नाडु और गांवों को कुर्रम कहा जाता था। कब? चोलों के शासन काल में। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, कोणार्क का सूर्य मंदिर किस प्रांत में स्थित है? इसका निर्माण किसने कराया था? इसमें दो प्रश्न बन जाएंगे। फर्स्ट, कोणार्क का सूर्य मंदिर किस प्रांत में है, पहला प्रश्न। और इसका दूसरा हो जाएगा, इसका निर्माण किसने कराया था? उत्तर हो जाएगा कोणार्क का सूर्य मंदिर उड़ीसा के, उड़ीसा में पुरी से लगभग 30 किलोमीटर दूर समुद्र तट पर स्थित है। कोणार्क के सूर्य मंदिर का निर्माण गंग वंश के राजा नरसिंह देव प्रथम ने करवाया था। किसने करवाया था? नरसिंह देव प्रथम। आगे बढ़ते हैं। मोहम्मद साहेब के पांच सिद्धांतों में जकात का अर्थ लिखिए। जकात का अर्थ लिखिए या फिर जकात का अर्थ स्पष्ट कीजिए। उत्तर हो जाएगा अपनी कमाई का 2.5% दान करना, दो पाँच, दो पॉइंट पाँच प्रतिशत दान करना, ये मोहम्मद साहेब के पांच सिद्धांतों में जकात का अर्थ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। शैल, आग्नेय शैल की विशेषताएं बताइए। तो पहली विशेषता हो जाएगी ये चट्टानें जीव जंतु एवं वनस्पति रहित हैं। दूसरी विशेषता हो जाएगी ये रवेदार चट्टानें हैं। तीसरी विशेषता हो जाएगी ये कठोर एवं अपार गम्य हैं। और चौथी विशेषता हो जाएगी इन चट्टानों में परतें नहीं होती। आइए आगे बढ़ते हैं। ज्वालामुखी कितने प्रकार के होते हैं? ज्वालामुखी कितने प्रकार के होते हैं? उत्तर हो जाएगा तीन। कौन कौन से? सक्रिय ज्वालामुखी, सुसुप्त ज्वालामुखी और मृत या शांत ज्वालामुखी। ओके, आइए आगे बढ़ते हैं। बालू का स्तूप कहाँ पाए जाते हैं? बालू का स्तूप कहाँ पाए जाते हैं? पवन द्वारा रेत एवं बालू के निरपेक्ष निपेक्ष से निर्मित टीलों को बालू का स्तूप कहते हैं। इन स्तूपों के आकार तथा स्वरूप में बहुत विविधता देखने को मिलती है। बालू का स्तूपों का निर्माण शुष्क एवं अर्धशुष्क भागों के अलावा सागर तटीय भागों में झीलों के रेतीले प्रदेशों से होकर प्रवाहित होने वाली सरिताओं के बाढ़ के क्षेत्रों में पाए जाते हैं।
आपको इस पर उत्तर स्पष्ट हो गया होगा। एक बार चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। एक बार फिर से कहना चाहूँगा, CHANDRA STUDY POINT को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। आइए आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, मिस्टल तथा ब्लिजर्ड किस प्रकार की हवाएँ हैं? इसको आपको उत्तर देना है। उत्तर हो जाएगा मिस्टर्ड, मिस्टर्ड, मिस्टल, माफ़ कीजिएगा, इसमें मिस्टल हो जाएगा। यह ठंडी ध्रुवीय हवाएँ हैं जो रोन नदी से की घाटी से होकर चलती हैं। ब्लिजर्ड या हिम झंझावत क्या है? जो ब्लिजर्ड है इसी का दूसरा नाम है हिम झंझावत। यह बर्फ के कणों से युक्त ध्रुवीय हवाएँ हैं। रूस के टुंड्रा प्रदेश एवं साइबेरिया में ब्लिजर्ड का स्थानीय नाम क्रमशः पुर्गा व बुरान है। ओके, चाहे तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। सूर्य ताप किसे कहते हैं? सूर्य ताप किसे कहते हैं? जैसा कि आप नाम से स्पष्ट, नाम से स्पष्ट समझ सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, इसमें इसका उत्तर जान लेते हैं। पृथ्वी की सतह पर प्राप्त होने वाले सौर विकिरण को सूर्य ताप कहते हैं। ओके, अगला प्रश्न, पंथ निरपेक्ष राज्य। पंथ निरपेक्ष राज्य से आप क्या समझते हैं? उत्तर हो जाएगा, पंथ निरपेक्ष राज्य उस उस राज्य को कहते हैं जिसमें राज्य की निगाह में सभी पंथ, सभी धर्म समान होते हैं। ओके, आइए आगे बढ़ते हैं। कालिदास के दो ग्रंथों के नाम लिखिए। कालिदास के दो ग्रंथों के नाम लिखिए। पहला ग्रंथ हो जाएगा रघुवंश महाकाव्य और दूसरा अभिज्ञान शाकुंतलम। ओके, आइए आगे बढ़ते हैं। गुप्तकालीन चित्रकला के दो केंद्रों के नाम लिखिए। दो केंद्रों के नाम इसमें बताना है, तो मैंने इसमें तीन नाम शामिल कर रखे हैं। पहला मथुरा, दूसरा सारनाथ और तीसरा पाटलिपुत्र। इसमें मैंने तीन नाम शामिल किए हैं, आप याद कर लीजिएगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको बहुत काम आएँगे। आगे बढ़ते हैं। भोज किस राजा के, भोज किस वंश के राजा थे? भोज पलमार, परमार वंश का राजा था। उसकी राजधानी क्या थी? धारा नगरी। ओके, अगला प्रश्न, गीत गोविंद किस प्रसिद्ध, किसकी प्रसिद्ध रचना है? माफ कीजिए, गीत गोविंद किसकी प्रसिद्ध रचना है? जयदेव की। गीत गोविंद जयदेव की प्रसिद्ध रचना है।
आगे बढ़ते हैं। खजुराहो मंदिर का निर्माण किन राजाओं ने कराया था? उत्तर, चंदेल राजाओं ने। खजुराहो मंदिर का निर्माण चंदेल राजाओं ने करवाया था। भक्तिकालीन दो संतों के नाम लिखिए। भक्तिकालीन दो संतों के नाम लिखिए। पहले संत हो जाएँगे रामानुजाचार्य, दूसरे रामानंद, तीसरे गुरु नानक और चौथे कबीर जी। मैंने चार लोग, चार संतों के नाम दिए हैं, आप जो उचित लगे याद कर लीजिए। भारतीय सेना का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? भारत के राष्ट्रपति। भारतीय सेना के सर्वोच्च सेनापति, भारतीय सेना के सर्वोच्च सेनापति कौन है? भारत के राष्ट्रपति। आगे बढ़ते हैं। भारत और यहाँ पे होना चाहिए, भारत और चीन का युद्ध कब हुआ था? उन्नीस सौ बासठ में। ओके, आगे बढ़ते हैं। भारत किस गोलार्ध में स्थित है? उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में। अगला प्रश्न, चंदेल के दो प्रसिद्ध नगरों के नाम बताइए। दो प्रसिद्ध नगरों के नाम बताने हैं। पहला बुंदेलखंड, दूसरा खजुराहो, तीसरा महोबा और चौथा अजयगढ़। आगे बढ़ते हैं। भोज प्रबंध किसकी रचना है? बल्लाल की। इसमें कहीं कहीं भल्लाल भी लिखा हुआ है, भल्लाल मिश्र या फिर बल्लाल मिश्र, आप कंफ्यूज मत होइएगा, बल्लाल मिश्र या फिर बल्लाल। आगे बढ़ते हैं। प्रयाग प्रशस्ति के रचयिता कौन है? उत्तर हो जाएगा हरि हरिसेन। उत्तर हो जाएगा हरिसेन प्रयाग प्रशस्ति के रचयिता हैं। अगले अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मौर्य वंश के संस्थापक कौन है? उत्तर हो जाएगा चंद्रगुप्त मौर्य। मगध के महान शासक धनानंद को इन्होंने पराजित किया और मौर्य वंश की स्थापना की। अगला प्रश्न, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब लागू हुआ? उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ छियासी में। तो ये थे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। अगर परीक्षा में आप डीएलएड सेकंड सेमेस्टर की परीक्षा देने जा रहे हैं तो एक बार इसे ज़रूर देखिएगा, आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित होंगे। तो एक बार फिर से कहना चाहूँगा, Chandra STUDY POINT को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को पूरा देखने के लिए, धन्यवाद।